नमस्कार, आप next nine news Bhojpuriya देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ अभय विशाल। हर घर नल का जल योजना के अंतर्गत वार्ड सदस्य ही इसके अनुरक्षक होंगे। इन्हें प्रति माह दो हजार रुपये मानदेय सहित कुल पाँच हजार रुपये मिलेंगे। मुख्यमंत्री nitish kumar की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई राज्य कैबिनेट की बैठक में नल जल योजना के दीर्घकालीन अनुरक्षण नीति के तहत इसका निर्णय लिया गया है। बैठक में कुल छह प्रस्तावों को मंजूरी मिली है। नल जल योजना के सुचारू रूप से संचालन की जिम्मेदारी अनुरक्षक की होगी। वार्ड सदस्य अगर अनुरक्षक बनना नहीं चाहेंगे तो ऐसी स्थिति में वार्ड सभा द्वारा वार्ड सचिव को अनुरक्षक बनाया जाएगा। इस संबंध में पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा है कि पहले से वार्ड सदस्यों को पाँच सौ रुपये महीना दिया जाता है। इसके अतिरिक्त अब अनुरक्षक बनने पर उन्हें दो हज़ार रुपये मानदेय मिलेंगे। इसके अलावा उपभोक्ताओं से प्रति माह तीस रुपये वसूले जाने का शुल्क की आधी राशि भी अनुरक्षक को दी जाएगी। औसतन एक वार्ड में दो सौ घर है, जिसके हिसाब से छः हज़ार रुपये शुल्क की वसूली होगी। इस तरह तीन हज़ार रुपये अनुरक्षक को मिलेंगे। योजना का संचालन अच्छे ढंग से नहीं होगा तो मानदेय में कटौती भी की जाएगी। शेष राशि रखरखाव पर खर्च होगी। पंचायती राज विभाग द्वारा अंठावन हजार वार्डों में यह नल जल योजना चल रही है। नीति में यह साफ किया गया है कि पाइप के लीकेज और खराब मोटर की शिकायत को चौबीस घंटे में दूर किया जाएगा। अन्य बड़ी खराबी को तीन से पाँच दिन में दूर करना अनिवार्य होगा। वार्ड प्रबंधन एवं क्रियान्वयन समिति व तकनीकी सहायक की मुख्य जिम्मेदारी होगी शिकायतों को दूर करना। इस योजना के तहत आपूर्ति हो रहे पेयजल का दुरुपयोग करने पर उपभोक्ताओं पर ग्राम पंचायतें दंड भी लगा सकेंगी। पहली बार दुरुपयोग करने पर एक सौ पचास रुपये, दूसरी बार किया तो चार सौ रुपये और तीसरी बार पाँच हज़ार तक का जुर्माना लगेगा। इसके बाद जलापूर्ति का कनेक्शन काट दिया जाएगा। दोबारा कनेक्शन लेने पर तीन सौ रुपये लगेंगे। योजना वाले पाइप में कोई अपना मोटर जोड़ देगा तो उस पर पाँच हज़ार रुपये जुर्माना लगाते हुए उसे जब्त भी किया जाएगा। नल जल योजना के तहत सुबह और शाम में तीन तीन घंटे तक पेयजल की आपूर्ति की जाएगी। अक्टूबर से मार्च तक सुबह छह से नौ बजे और अन्य महीनों में सुबह पाँच से आठ बजे तक पेयजल की आपूर्ति होगी। शाम में चार से सात बजे तक आपूर्ति होगी। तो अभी के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए next nine news Bhojpuriya.
Next nine news Bhojpuriya के सब्सक्राइब करी और लेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई।